Hello everyone, welcome to defence studies. आज हम एडवर्ब्स डिस्कस करने वाले हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर आज ये रहेगा। सबसे पहले केस देखते हैं एडवर्ब्स के अंदर। ये चीज़ आपको याद रखनी है कि एडवर्ब की पोजीशन कहाँ पे रहेगी। एडवर्ब की पोजीशन आपको most of the time main verb के बाद रखनी है। जैसे ये आप देखिए फर्स्ट एग्जांपल के अंदर, he had got almost to the top when the rope broke. अब ये जो ऑलमोस्ट है ये एडवर्ब है और गोट जो है ये आपकी मेन वर्ब है और हैड जो है आपकी ऑक्सिलरी वर्ब है। तो इस वाले केस के अंदर ये यही कह रहा है कि adverb should come, should come next to the word और वर्ड्स दे मॉडिफाई। जिस भी वर्ड को ये मॉडिफाई कर रहे हैं उसके बाद आना चाहिए। अब ये गोट जो वर्ड है, ये जो वर्ब है, मेन वर्ब है, अब ये इसको मॉडिफाई कर रहा है तो आपकी जो एडवर्ब है उसके बाद आनी चाहिए, राइट। सेकंड देखते हैं, जहां पे आपको ओनली एडवर्ब जो यूज करनी पड़ती है आप उसी के बाद उसको लिखिए। Please placed only immediately before the word it is intended to modify. Before the word, जिस वर्ड को आप क्या करना चाहते हो, एम्फसाइज करना चाहते हो, अगर आप ओनली का यूज करके, तो उस वर्ड से पहले आपको लिखना पड़ेगा। यहाँ पे बिफोर है, ठीक है, राइट। और यहाँ पे आप देखोगे जहाँ पे वर्ब के बाद, अगर आपको वर्ब के बाद कोई एडवर्ब यूज करनी पड़े उसको मॉडिफाई करने के लिए, तो आप उसको मेन वर्ब के बाद लिखें, नेक्स्ट टू द वर्ड और word they modify. At the same time अगर ये सिर्फ ओनली के साथ केस है, अगर आप ओनली को यूज करना चाह रहे हो, ओनली एक एडवर्ब होता है, तो आप उस वर्ड से पहले लिखेंगे जिसको आप एम्फेसाइज करना चाह रहे हो या फिर मॉडिफाई करना चाह रहे हो। अब यहाँ पे देखिए, I worked only two sums. अब टू सम्स जो है ये आपका वर्ड है, आप इसको मॉडिफाई करना चाह रहे हो तो ओनली आपने इससे पहले लिखा, आप इसको ऐसे नहीं लिखेंगे I only worked two sums, यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा I worked only two sums, okay. इसके बाद सेकंड आप देखिए, CAPF में ये क्वेश्चन आ चुके हैं, ओनली वाला केस आ चुका है, किसी को नहीं पता कब पूछा गया था, मैं आपको बता रहा हूँ, पूछा जा चुका है और ये कंसेप्ट आपको आना चाहिए, ओनली वाला बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए, only Balu succeeded in scoring a century. अब ये एम्फेसिस किसको कर रहा है, बालू को, तो आपको बालू से पहले ओनली यूज करना पड़ेगा। अब हम देखते हैं इन स्पोकन इंग्लिश, ये तो आप देखोगे ये तो फॉर्मल इंग्लिश के केसेस हो गए, लेकिन स्पोकन इंग्लिश आपके एग्जाम में नहीं आती। अगर आप किसी से बातचीत कर रहे हो और उस बातचीत में आपने देखा कि ओनली का जो यूज़ है वर्ब से पहले हो गया, लेकिन जिस वर्ड को मॉडिफाई करना था उससे पहले नहीं हुआ। हालांकि अगर आप इसको फॉर्मल इंग्लिश के लिए यूज़ करेंगे, राइटिंग में यूज़ करेंगे, तो ये इसका करेक्ट वे होगा he worked only two sums. लेकिन आप इसको स्पोकन में यूज़ कर रहे हो तो, तो यूज़ हो जाता है, लेकिन आपके एग्जाम में स्पोकन इंग्लिश नहीं आती, आपके में फॉर्मल आती है, तो आप इस पर्टिकुलर केस को नेग्लेक्ट भी कर सकते हो। नेक्स्ट देखते हैं कुछ एक एडवर्ब जैसे एवर, नेवर, स्कार्सली एवर, ये मिसप्लेस्ड बहुत ही जगह आप देखोगे इनको मिसप्लेस्ड यूज किया जाता है। और आपके एग्जाम में एक ग्रामर के अंदर एक सेक्शन ये भी आता है जिसके अंदर पांच क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, उसमें पूछते हैं कि मिसप्लेस्ड वर्ड है इसके अंदर, और या फिर मिस अप्रोप्रिएट तरीके से यूज़ किए गए हैं, आपको क्या करना है, उसको ठीक तरह से यूज़ करना है। तो ये क्वेश्चन आपके बहुत ज़्यादा आते हैं। यहाँ पे देखिए, quite the most remarkable article we ever remember to have read, right. यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा we remember ever, we remember ever, ना कि वी एवर रिमेंबर, ठीक है। तो ये मिसप्लेस्ड है, ये आपको ध्यान रखना होगा जिस भी वर्ड को आप एम्फसाइज कर रहे हो, या फिर, अ, यहाँ पे जैसे हमने शुरुआत में ही आपको एक एग्जाम्पल दिया, adverb should come if possible next to the word और वर्ड दे मॉडिफाई, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखिए रिमेंबर, अब रिमेंबर को मॉडिफाई करना है तो रिमेंबर के बाद हमें एवर लिखना पड़ेगा, we remember ever to read, right. अब हम देखते हैं नेक्स्ट केस, दो नेगेटिव एक दूसरे को क्या करते हैं, डिस्ट्रॉय कर देते हैं और आपका मीनिंग क्या है, पॉजिटिव बन जाता है उसमें, नो डाउट अबाउट इट। अब यहाँ पे देखिए, आप दो नेगेटिव को सेम सेंटेंस के अंदर मत यूज कीजिए अनलेस एंड अनटिल आप चाहते हो कि उसका पॉजिटिव मीनिंग आए, ठीक है। अगर आप चाहते ही हो कि पॉजिटिव मीनिंग आए तो आप दो नेगेटिव यूज कर सकते हो एक सेंटेंस के अंदर, लेकिन अगर आप उसमें नेगेटिव, अ, आप उसका मीनिंग कन्वे करना चाहते हो तो दो नेगेटिव मत यूज कीजिए। तो दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एनी और नो। कहाँ पे आपको एनी यूज करना है, कहाँ पे आपको नो यूज करना है, ये आपको पता होना चाहिए। एनी जो है एडवर्ब ऑफ नेगेशन है, ठीक है, एडवर्ब ऑफ नेगेशन है, नेगेटिव वर्ब के साथ यूज होगा। At the same time no जो है आपका हमेशा पॉजिटिव वर्ब के साथ यूज होगा, ये ध्यान रखना आपको। जैसे यहाँ पे देखिए आई हैवंट गोट एनी, अब ये हैवंट है, ये नेगेटिव वर्ब है, तो यहाँ पे आपको एनी यूज करना पड़ेगा। यहाँ पे अगेन देखिए I could not, negative verb है, तो यहाँ पे एनीवेयर आप यूज करोगे, नो वेयर नहीं, ठीक है। अब जहाँ पे आपको नो यूज करना है वो भी केसेस मैं डिस्कस करूंगा, बट फिलहाल आप ये देख लेना एनी कहाँ पे यूज होगा, जहाँ पे नेगेटिव वर्ब होगी आप वहाँ पे नो नहीं यूज करेंगे, ना ही नन यूज करेंगे, ओके। अब यहाँ पे देखते हैं I have not got any paper for any for my exercise, I can not see any wit in her, ठीक है, नो नहीं यूज करोगे क्योंकि कांट आ गया ना, नेगेटिव वर्ब है। अब यहाँ पे देखते हैं scarcely anyone believes in such ghost stories nowadays. अब यहाँ पे एनी क्यों यूज किया, नोट क्यों नहीं यूज किया, ठीक है। यहाँ पे, अ, नो स्कार्सली नहीं यूज करोगे आप, you can not use no scarcely, क्योंकि स्कार्सली जो होता है नेगेटिव एडवर्ब है, नेगेटिव मीनिंग कन्वे करती है, तो यहाँ पे आपको एनी यूज करना होगा, नो नहीं यूज करोगे आप, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए adjective should be used for adverbs, we should say for instance, adjective should not be use for adverbs. Adverbs के आप रिप्लेस करके एडजेक्टिव नहीं यूज कर सकते हैं। जैसे हम देखें He ate the sweets, how, अगर आपको पता लगाना है कि ये एडवर्ब यूज होगा यहाँ पे या एडजेक्टिव यूज होगा तो आप हाउ से क्वेश्चन कर लीजिए। अगर हाउ का आंसर आता है तो वो हो गया आपका एडवर्ब, अगर व्हाट काइंड ऑफ से आंसर आपका आ जाता है तो वो होगा आपका एडजेक्टिव। यहाँ पे आप क्वेश्चन करके देखिए, he ate the sweet, how he ate the sweet और how did he eat the sweet. अगर आपका आंसर आता है ग्रीडीली तो आप ये हो गया आपका एडवर्ब। अगर आपका what kind of sweet he ate, ठीक है, अगर आपका इससे आंसर ग्रीडी आता है तो ये आपका एडवर्ब, यहाँ पे एडजेक्टिव यूज होगा। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे एडवर्ब ऑफ मैनर की बात हुई है ग्रीडीली, तो यहाँ पे एडवर्ब यूज होगा ना कि एडजेक्टिव, ग्रीडी नहीं यूज होगा। एट द सेम टाइम यहाँ भी आपको डियरली यूज करना है, नॉट डियर, डियर एडजेक्टिव होता है, ठीक है। आप बोलते हैं ना my dear friend, my dear friend, अब जो फ्रेंड है आपका नाउन है, माई आपका क्या हो गया, डिटर्मिनर हो गया, डियर क्या होगा फिर, डियर आपका एडजेक्टिव हो गया जो कि फ्रेंड को डिफाइन करेगा। ओके, नेक्स्ट केस है ever is sometimes misused for never. Ever और नेवर में भी कंफ्यूजन रहती होगी, कहाँ पे आपको एवर यूज करना, कहाँ पे नेवर यूज करना, यहाँ पे देख लीजिए। We seldom और never see those forsaken who trust in God. यहाँ पे आपको एवर नहीं यूज करना है, नेवर ही यूज करोगे। Such goods are made for experts, exports and are seldom or never used in the country. ठीक है, seldom or never and seldom if ever are both correct, but seldom or ever is incorrect. इसका कहने का मतलब है सेल्डम और never and seldom if ever, ठीक है, सेल्डम और नेवर और सेल्डम इफ एवर, ये जो ये आप इसको basically you can use it in, आप इसको पेयर में यूज कर सकते हो, बट सेल्डम और एवर इनकरेक्ट होता है। सेल्डम और एवर के साथ आप कॉम्बिनेशन नहीं बना सकते, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट केस देखते हैं, else should be followed by but, else should be followed by but. जैसे आप देखोगे it is nothing else but pride, ठीक है, it is nothing else but pride, तो एल्स के साथ आप बेसिकली बट यूज करना पड़ता है, ठीक है, देन नहीं यूज करोगे, एल्स देन नहीं यूज होता, यहाँ पे आप क्या यूज करोगे, बट, एल्स और बट साथ में आते हैं, साथ में पेयर में यूज करते हो आप इसको। It is nothing else but pride. Next case देखते हैं, the use of never for not is incorrect. The use of never for not is incorrect. Nor की जगह आप नेवर यूज नहीं कर सकते, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए, we met the other day but he never refer to the matter. अब ये जो नेवर यूज हो रहा है ये गलत है, यहाँ पे आपको नोट यूज करना पड़ेगा, राइट, क्योंकि मैंने आपको बताया था नोट जो है आपका एडवर्ब ऑफ नेगेशन होता है, वहां पे आपको इस तरह से यूज करना पड़ेगा, राइट। तो we met the other day but he not ever refer, यहाँ पे आपको यूज करना पड़ेगा but he did not ever refer, ठीक है। तो नोट जो है आपको किसके साथ यूज करना पड़ता है, नेगेटिव वर्ब के साथ आप इसको यूज करेंगे तो उसमें डिड आपको चेंज करना पड़ेगा। दूसरा केस देखिए, Kipling was never born in London. अब जो ये नेवर है ये आपका एक टाइम भी डिफाइन करता है कि कोई एक्शन है। आप, आप देखोगे, मैं, अ, कोई आपसे क्वेश्चन पूछता है कि आप वहाँ पे रहे थे, क्या आपने खाया था, इस हिसाब से आप बोलोगे कि अभी तक, अ, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, I never ever, never ever done this. तो ये एक टाइमलाइन भी दिखाता है। अगर कोई टाइमलाइन दिखानी है तो आप यहाँ पे नेवर यूज़ कर सकते हो, but at the same time कुछ आपको फैक्ट बताना है, Kipling was never born in London, London basically, तो आप इसमें कोई टाइमलाइन थोड़ी ना दिखा रहे हो, आपको कोई फैक्ट बताना है, ठीक है, कोई फैक्ट बताना है तो आप डायरेक्टली नोट यूज़ कीजिए, Kipling was not born in London, simple, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, I never remember having met him. अब ये क्या बात हुई, I never remember, ये कोई टाइमलाइन थोड़ी ना है कि आप कभी उससे मिले थे और दो साल हो गए अभी तक मुझे याद नहीं है, ऐसा कुछ नहीं होता, या तो आपको याद होता है या नहीं होता, ठीक है। So I do not remember ever having met him, right. Next case देखते हैं, एक्सेप्ट कॉलिक्वली, मतलब बोलचाल की भाषा में, so as adverb of degree must not be use absolutely without a correlative, we should say, हमें क्या कहना चाहिए, he is very weak not so weak. मैं आपको बता देना चाहता हूँ, सो और वेरी के अंदर आपको बताना चाहिए, सो आपका पॉजिटिव के लिए यूज होता है, वेरी आ वेरी जो होता है थोड़ा यू, यू कैन से दोनों चीज़ों में यूज़ हो जाता है, पॉजिटिव और नेगेटिव के अंदर। जब आपको नेगेटिव मीनिंग के लिए यूज़ करना होता है तो वीक जो है नेगेटिव के लिए, तो यहाँ पे वेरी यूज़ करोगे। अगेन देखिए, क्रिकेट इज वेरी अनसर्टेन, अगर सो सर्टेन लिखेंगे तो अनसर्टेन है, नेगेटिव, नेगेटिव मीनिंग है इसका, तो आप यहाँ पे वेरी यूज़ करोगे, ठीक है। I was very lonely, not so lonely, very lonely आएगा। नेक्स्ट केस देखते हैं, that should not be use instead of so as an adverb. That replace नहीं करेगा सो को एज एन एडवर्ब। सो एक एडवर्ब भी है, सो एक कंजंक्शन भी है, कई बार कंजंक्शन का भी काम करती है। कहाँ पे आपको दैट का यूज नहीं करना है, सो को रिप्लेस करके देखिए, we went only so far, यहाँ पे दैट नहीं यूज करोगे क्योंकि that कंजंक्शन ये होता है दो क्लोज को जोड़ता है। अब यहाँ पे तो कोई दूसरी क्लोज है नहीं तो आप that use करेंगे नहीं। So we went only so far, how far, so far, ठीक है। अब ये एडवर्ब ऑफ क्या दिखाएगा, एडवर्ब ऑफ, अ, पोजीशन दिखा सकता है, ठीक है। So, so we went only so far. अब देखते हैं, he was so tired that he could scarcely stand. यहाँ पे दैट मत यूज कीजिए, दैट यहाँ पे आएगा, सो की जगह दैट नहीं यूज होगा। ये आप देखोगे कोरिलेटिव कंजंक्शंस होते हैं, सो और दैट इकट्ठा आता है, लेकिन सो की जगह आप that use नहीं कर सकते। दैट हम वहां पे यूज करेंगे जहां पे दो क्लोज को जोड़ना हो। अब ये क्लोज ये होगी, एक क्लोज ये होगी, तो दोनों क्लोज को जोड़ रहा है ये। नेक्स्ट देखेंगे, he was so angry that he slammed the book on the table, ठीक है। यहाँ पे आप he was that angry that he slammed the book on the table नहीं आएगा, सो यूज करना पड़ेगा। नेक्स्ट केस देखते हैं, एक एडवर्ब होती है टू, जिसका मतलब होता है मोर देन एनफ। हमें इसको we should not be used instead of very और मच। वेरी और मच को रिप्लेस करके हमें टू नहीं यूज़ करना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इसको करेक्ट सही तरीके से हालांकि यूज़ किया गया है। The news is too good to be true, my heart is too full for words, the work is too much for any man to do. देखिए टू और टू का कोरिलेटिव कंजंक्शन होता है, सो और दैट का कोरिलेटिव कंजंक्शन होता है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखिए टू और टू साथ में यूज़ हुआ है, यहाँ पे आप देखिए टू और टू अगेन साथ में यूज़ हुआ है, यहाँ पे आप देखिए टू और टू अगेन साथ में यूज़ हुआ है, ठीक है। और ये वाला टू है जो सिंगल यूज़ किया गया है, राइट। इसके साथ देखिए the news is too good to be true, my heart is too full for words, the work is too much for any man to do single handed and he is too much exhausted to speak, right. तो ये आपको याद रहना चाहिए। अब हम देखते हैं लास्ट आपका केस है, ऑफ कोर्स जो है is often loosely used for uncertainly और दिस सर्टेनली और अनडाउटली। कई बार हम सर्टेनली जो वर्ड है और अनडाउटली जो वर्ड है इसके लिए हम ऑफ कोर्स यूज़ कर लेते हैं, जो कि गलत है, ठीक है। So strictly speaking of course should be used to denote a natural और इनएविटेबल कॉन्सिक्वेंस। जैसे डज she sing well, तो इसका आंसर आएगा सर्टेनली शी डज, ठीक है। तो इसका मतलब है नेचुरली और इनएविटेबली कॉन्सिक्वेंसेज है, मतलब किसी के बारे में आप बात कर रहे हो ए आर रहमान और लता मंगेशकर, तो बोलते हैं क्या ये अच्छा गाता है, गाती है, तो बोलोगे सर्टेनली शी डज, ठीक है, इनएविटेबल है, वो तो अच्छा गाएगा ही, सो सर्टेनली शी डज। यहाँ पे आपको क्या करना है, ऑफ कोर्स नहीं यूज़ करना है, ठीक है, सर्टेनली और अनडाउटली यूज़ करना है, right. So this is all in this lecture. और इस लेक्चर की जो पीडीएफ है, I will share a link, application का लिंक है, उस एप्लीकेशन पे हमने अपलोड कर रखी है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, वहाँ से आप क्या कर सकते हो, डाउनलोड।